शरीर, प्रकृती के तर्वोतम रचना है, जो अंग, जो तत्व हमें मिले हैं, उन सब का अपना अपना एक तंदेश है एक बाट सोचिए, दो आंखे दी हैं देखने के लिए, दो कान दी हैं सुनने के लिए नतनी भी दो, दो हाथ दिये हैं दोरा परिश्रम करने के लिए, किन्तु जीद, केवल एक उस पर भी नुकी ने दाद दिये हैं, उनकी रक्षा के लिए, कभी सोचा है क्यूँ क्यूंकि शब्द और शब्दों का उप्योग, मनुष्य का सबसे बड़ा श्यस्त्र है जिसका उप्योग जितना सोच समझ के किया जाए, मनुष्य जीवन में उतना ही उपर उठता है तो समझे न, देखो, सुनो, समझो अधिक, बोलो कम रादे, रादे